जै माई की जनना सौच मरणा सौच एवं रजस्वला इस्त्रियों का जो असौच है यह प्रायाहा सादकों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या नजर आता है सादकों को ऐसा प्रतीत होता है उनको इस तरह का चिंतन बार बार आता है कि यदि उनकी परिवार में कुटुम्ब में किसी की मृत्यू हो गई हो तक उन्हें क्या क्या करना चाहिए क्या उन्हें अपनी साधना बंद कर दीनी चाहिए अध्वा साधना को अनवत रूप से करते रहना चाहिए अगर किसी किया जन्म हुआ है परिवार में तो उनके लिए कौन सा कर्म करने योग है साधना संबंधी ये जब साधना करें या ना करें अगर घर में रजस्वला इस्तरी है तो उस स्थिती में भी उन्हें अपनी जब साधना करना चाहिए या नहीं करना चाहिए अत्वा ऐसी स्थिती में इस्त्रियों को भी क्या जब साधना करना चाहिए या नहीं करना चाहिए करना चाहिए तो किस तरह से करना चाहिए प्राया है ये तीन तरह के असौच की जो अवस्था है असुद्धी का जो भाव है वह सादकों के अंदर कहीं न कहीं हाहा कार मचाता ही रहता है उन्हें परिसानी में डालता ही रहता है सारी रिक असुद्धी की तो बात छोड़ो मानसिक असुद्धी इतनी जादा हो जाती है बिचारों की असुद्धी इतनी जादा हो जाती है कि उन्हें नजर ही नहीं आता कि उन्हें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए तो इन सभी के संबंद में हमारे सास्त्रों की क्या अग्या है क्या यह तीन प्रकार के असौच ही सास्त्रों ने बताए है या इनके अलावा भी और भी असौच है आईए इन सब पर एक छोटी सी चर्चा रखते है तो सास्त्रों जो असौच बताए गए हैं वे प्राया आठ प्रकार के वताय गए, उनमें न्त्यु असौज, जिसे हम मरणा सौज कहते हैं, जन्व का असौज, असुद्धी, जिसे हम जन्वा सौज कहते हैं, रजस्षुला इस्त्रियों का जो असुद्धी भाव है, उसको भी असौज ही माना गया है, मलमूत्र का प्रतिदिन जो त्याग किया जाता है, उसके भाद भी असुद्धी का भाव होता है, उसको भी असौज़ा वस्था कही गई है, जब इस्त्रि का संग किया जाता है, मैथुन अवस्था में होते हैं, तब भी असौज़ वस्थित हो जाता है, उसके बाद की जो इस्त्ति है, उसको भी असौज़ा वस्था कहा गया है, जब केस करतन कराय जाते हैं, बालों को कटवाया जाता है, तब भी असौज़ लगता है साद को को, और जब किसी असौज़ी व्यक्ति का इसपर्स हो जाता है, असौज़ी व्यक्ति का आर्थ ये है, जो भावनात्मक रूप से असौज़ है, जिसके कर्म निंदिनिये हैं, जो सास्त्रों के अनुसार कर्म नहीं करते, उनको असौज़ी व्यक्ति कहा गया है, ऐसे असौज़ी व्यक्ति का इसपर्स हो जाता है, तो असौज़ की अवस्था निर्मित होती है, और एक असौज़ तो प्रतलिन सभी को ही लगता है, जब आप सयन करके निर्मित होते हैं, जब आप सो करके जागते हैं, तो जब तक आप इसनान नहीं करते, तब तक आपक को असवच अवस्था में ही कहा गया है कि इस सभी में सादकों को क्या करना चाहिए आईए इस पर फोड़े ऐसा विचार करते हैं तो सबसे पहले किसी की मृत्यू यदी परिवार में हो गई है तो उसमें जो असवच उपस्थित हुआ है यह कितने दिन का होगा इस पर विचार करते हैं यदी किसी की मृत्यू परिवार में हुई है कुटुम्ब में हुई है तो तेरा दिन का असवच पालना होता है तेरा दिन तक आपको किसी भी देवालय में जाना पतिवंदित होता है आपको किसी देवता का इस परसन नहीं करना होता है अब यह किस किस को नहीं करना होता है तो परिवार में जितने भी लोग हैं उन सभी पर यह असुद्धी का भाव कि जो नियम है वह लागू होता है परिवार का अर्थ है कि आपके तीन पीड़ी के व्यक्ति तीन पीड़ी के व्यक्ति का अर्थ है कि आप सयम आपके पिता और आपके पिता के पिता अर्थात आपके पितामह आपके दादा जी के व्यक्ति हैं उन सब को उस असवचा वस्था में पाया जाता है यह सभी उस असवचा वस्था से निकलते हैं इसलिए उन्हें तेरा दिन तक असवच पालना होता है और यह नियम सभी को मानना ही चाहिए इसके अलावा जो समन्दी है उन समन्दियों को भी एक दिन का अशुच लगता है अगर आपका कोई समन्दी समाप्त हो गया है उसने अपनी देह का ठ्याक कर दिया है और आप उसके अंठेश्टी कर्म में गए हैं तो अंतेश्टी कर्म से आने के बाद इस्ना अनित्यादी क करने के उपरान्त भी यदि आपने दिन में अंतेष्टी कर्म में आप गए हैं तो रात्री में जब तक तारा गण उदित नहों जाएं तब तक आपको असौच पालना होगा और यदि आप रात्री में किसी के यहां गए हैं तो जब तक सूव्योदय नहीं हो जाता तब तक आपको असौच पालना चाहिए तो यह एक दिन का असौच संबन्धियों को लगता है जितने भी आपके आत्मिय व्यक्ति हैं उन सभी को यह एक दिन का असौच होता है इस असौच अवस्था में उनको भी किसी भी देवालाय में नहीं जाना चाहिए और देवताओं का इस परस नहीं करना चाहिए और तीन पीड़ी तक के व्यक्तियों को तेरा दिन तक असाउच पालना चाहिए आब इस से सम्बंदित बहुत सारी भ्रान्तियां हैं कई इस्थानों पर सबा महीने तो कई इस्थानों पर यह ऐसा व्यर्थ है इसका कोई भी सास्तोप्त परमान नहीं है इसलिए तेरह दिन तक जव तक त्रियोदसी संपन्न न हो जाए तब तक ही असौच पालना चाहिए और तेरह दिन के उपरांत आप देवालाय में जा सकते हैं देवताओं का इस पर्ष कर सकते हैं अब इन तेरह दिनों में क्या आपको कोई भी भजन साधना नहीं करना चाहिए तो तेरह दिन में हमें प्लियास करना चाहिए कि हम अगर इस तरह से साधना नहीं कर सकते तो मानसिक जब नाम मंत्रों का जब मंत्रों का जब मानसिक जब तो करें ही इस सब को करने में किसी भी तरह का असवच आड़े नहीं आता ये सब तो करना ही चाहिए परमात्मा को माई को याद करना यह किसी भी असवच अवस्था में किया जा सकता है सभी प्रकार की जो असुद्धियां है उन सवई प्रिकार की असुद्धियों से यदी निर्वित होना है तो भगवती का चिंतन करना चाहिए अगर आप उनका चिंतन करते हैं तो आप वैसे भी असुद्ध से निर्वित हो जाते हैं इसलिए मानसिक जब और चिंतन करने में किसी भी तरह का कोई भी परहिज नहीं करना चाहिए अब इसके बाद यह भी विचार कर लेना चाहिए कि यदि आपके यहां कोई आसवच हुआ है किसी की मृत्त हुई है और आप किसी विसेश प्रियोजन से कोई देव पूजा कर रहे हैं कोई अनुष्ठान कर रहे हैं और घर से बाहर हैं किसी मंदर में हैं किसी तीर सिस्थान पर हैं अपने इष्ट देवी के मंदर में है तो क्या आपको वह अनुष्ठान बीच में छोड़ देना चाहिए नहीं इस तरह का कार्य नहीं करना चाहिए आपको उस अनुष्ठान को विदिवत पूड़ा करना होता है क्योंकि अगर आप यदि घर से बाहर हैं और घर में नहीं आ रहे हैं और आप किसी एक विसेश देव पूजा में किसी अनुष्ठान में सनलगन हैं तो फिर आपको वह असौच ब्याप्त नहीं होगा फिर आपको उस अनुष्ठान को पहले पूड़ा करना चाहिए उसके बाद अपनी घर आना चाहिए किन्तु इस बीच घर के किसी भी व्यक्ति से आप न मिलें घर की किसी भी वस्तू का इस्तमाल न करें भोजन इत्यादी तो विल्कुल भी न चुमें इस तरह से यदि आप करते हैं तो आपका अनुष्ठान विदिवत संपन्न हो सकता है आगे जो जनना सौच है किसी के घर में किसी का जन्म हुआ है ऐसी इस्तिती में उसको क्या करना चाहिए ऐसी इस्तिती में साधक को क्या करना चाहिए तो ऐसी इस्तिती में भी कम से कम दस दिन का सौच साधक को पालना चाहिए अगर उसके घर में ही किसी बालक का जन्म हुआ है तो उसे दस दिन का असवच पालना चाहिए उन दस दिनों में उसको उसी तरह से देवताओं का इसपर्स नहीं करना है देवालाय में नहीं जाना है किन्तु मानसिक जब करना है माई का चिंतन करना है माई को याद करना है यह सब को करने में किसी तरह का कोई भी परहेज नहीं है तो दस दिन का असाउच जनना साउच में होता है जिसको तीन पीरियों तक जिस परकार से बताया गया है उसी परकार से उसका पालन करना चाहिए अब आगे की जो असव चावस्था है जो इस्त्रियों के लिए बताई गई है वह है इस्त्रियों के रजश्वला होने करे उस इस्त्ति में इस्त्रियों को क्या करना चाहिए एवं घर के लोगों को किस तरह का विवहार करना चाहिए तो उस इस्थती में जो इस्त्रियों के लिए सास्तों तविदान बताया गया है वह यह बताया गया है कि उस इस्त्ति में इस्त्रियों को किसी का इस परस नहीं करना चाहिए भोजन इत्यादी नहीं बनाना चाहिए और अधिक से अधिक उन्हें सयन या आराम करना चाहिए अब यह सब सास्त्रों न क्यों बताया है इसके पीशे भी एक विसेश कारण है जब भी इस्त्रियां देवियां इस प्रकार के माहुल से निकल रही होती है तो उनको सारीडिक कमजोरी का अनभव होने लगता है ऐसी स्थिती में उन्हें अधिक परिश्रम न करना पड़े अधिक से अधिक उनको आराम का समय मिल सके इसलिए शास्त्रों न यह मर्यादा रख की होई है कि उनको अधिक से अधिक आराम करना चाहिए और उने कोई भी परिस्रम साध्य कठिन कार नहीं करना चाहिए वे अधिक से अधिक आराम करें सयन करें और भगवती के मानसिक जब करें उनका इस्पनर करें इसको करने में कोई हानी नहीं है और भोजन इत्यादी ना पकाएं क्योंकि उसमें जब वो अगनी के सम्मुक रहते हैं तो उन पर अधिक स्रम होने का दबाव होता है घर के लोगों को किस तरह से करना चाहिए घर के जो व्यक्ति हैं उन्हें प्यास करना चाहिए कि वे अपनी साधना निरंतर उसी तरह से करते रहें जिस तरह से वो कर रहें क्योंकि जो असवच आवस्था है वे केवल घर की इस्त्रियों को होती है पुरसों को नहीं होती है इसलिए पुरसों को अपनी साधना अनवत रूप से करते रहना चाहिए उनकी साधना में किसी भी तरह का कोई विगन नहीं आना चाहिए इस तरह से ये तीन प्रकार के जो प्रमुख असवच हैं उनके संबंद में सास्त्रों ने चर्चा बताई है किन्तु इसके आगे भी कुछ असवच और हैं जिन पर चर्चा सास्त्रों ने की है जैसे मल मूत्र त्याग करने के उप्रांत भी आपको असवच लगता है यदि आप मूत्र त्याग करते हैं तो हाथ पेरों को धो करके उस असवच से उस असुद्धी से निर्वित्ती हो जाती है मलत्याग करने के उपरांत आपको प्राया इस्नान करना अनिवार्य होता है तो आपकी इस्नान करने के उपरांत उस असुद्धी भाव से निर्वित्ती हो जाती है उसी तरह से जब इस्त्री का संग किया जाता है मैथु नवस्था में रहा जाता है तब भी आपको असवच अवस्था का सिकार होना पड़ता है। तब भी आपके अंदर उस प्रकार के भाव आते हैं कि उसकी निवित्ती के लिए जब तक आप इस नाम नहीं करते। तब तक आपको उस असुद्धी भाव में ही माना जाता है। तो मैथू नवस्था में रत होने के उपरांत प्राया इसके लिए रात्री का समय ही निर्धारत किया गया है। तो सुबह आपको इस्नान कर लेना चाहिए। और इस्नान करने के उपरांत आप असुद्धी के भाव से मुक्त हो जाते हैं। इसी तरह से जब केस करतन कराये जाते हैं। बालों को कटबाया जाता है। तब भी आपको असुच लगता है। और वही तभी निर्धत होता है जब आप अपने केस करतन कराये हुए जो वस्त्र हैं। उन सभी बस्त्रों को धूने के लिए डाल देते हैं। उनको जल में भगो देते हैं और फिर आप इस्णान कर लेते। तो इस तरह से करने के उप्रांत आप उस असुद्धी भाव से मुक्त हो जाते हैं इसी तरह से किसी असुची व्यक्ति का एदिया आप इसपर्ष करते हैं असुची व्यक्ति का अर्थ यह नहीं है कोई जाती संग्यक अर्थ इसका नहीं लेना चाहिए असुची व्यक्ति के इस पर्ष से केवल इतना ही अर्थ है कि किसी किसी व्यक्ति के भाव ही तने अपवित्र होते है उसके कर्म ही तने अपवित्र होते है जो मानव जाती के लिए सुभ नहीं माने जाते है जो किसी के लिए सुभ है ही नहीं न विचारों से न शरीर से और ना ही किसी अपने करत्य से ऐसे व्यक्ति को असची व्यक्ति कहा गया है अगर आप उसके संपर्क में आते हैं तो आपको असुध्धी का भाव व्याप्त हो जाता है और उस तरह के व्यक्ति के संपर्क में आने के बाद आपको इसनान करना अनिवार हो जाता है और एक प्रकार की असुद्धि और है जो सभी को होती है वह होती है जब आप सैन करते हैं सो जाते हैं तो उसके सोने के उपरांत जब आप उठते हैं तो आपको इस्नान करना अनिवारे होता है क्योंकि आपकी जो इंद्रियां हैं उनसे अनिकों प्रकार के मल जो द्रस्व हैं और अद्रस्व हैं वो प्राया निकलते रहते हैं और उन सभी की निर्वत्ती तभी होती है जब आप विदी पूर्वक इस्नान कर लेते हैं तो इस्नान प्राया सभी में आवश्चक है है या इस इस्तिती में नहीं है कि वो इसनान कर सके या यदि वो इसनान करता है तो उसके साथ उसको कई और समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है या बहुत अधिक सीतलता है जहां इसनान करना संभव ही नहीं है तो क्या ऐसी इस्तिती में उसके लिए सास्त्रों ने कुछ और विधान बताये हैं तो सास्त्रों ने अनिकों प्रकार की इस्रानों का विधान बताया गया और उसके लिए एक बिसेश वीडियो चर्चा हमने पहले ही आपके लिए समर्पित की हुई है जो आपको हमारे चैनल पर उपलब्ध हो जाएगी और उसका लिंक आपको डिस्करप्शन में प्राप्त हो जाएगी तो आप उन इस्रानों को समझें और उसमें एक इस्रान ऐसा भी बताया गया है जिसको कहा गया है मानसम विष्णु चिंतनम अगर आप भगवान विष्णु का माई का मानस चिंतन कर लेते हैं तब भी वो एक इस्रान ही होता है आप अकर उनका चिंतन करते हैं तो आप अंदर और बाहर से पवित्र हो जाते हैं यह समेत पुंडरी का च्छम सवाया भ्यंतरहा सुचि आप अंदर और बाहर से पवित्र हो जाते हैं तो माई का चिंतन इसमा सदैव करते रहें जिससे आपकी सुद्धी बनी रहे मानशिक सुद्धी और सारीरिक सुद्धी इसी भावना के साथ जै माई की तो में हमा का चिंतन इसमा सारी बनी बन्हें, कब्सदी ऍटन इसमा स्मा Сबब भी माई